दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कौन सा solar panel कितनी बिजली बनाता है और इसकी कीमत क्या रहने वाली है। आपने मार्केट में कई सारे सोलर पैनल देखे होंगे जिनमें poly panel, mono panel, half cut, bifacial, hydrogen solar panel और पेरोव्स्काइट सोलर पैनल जैसे डिफरेंट काइंड्स के ऑप्शन अवेलेबल हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको एक एक पैनल की प्राइजेस के बारे में बताऊंगा और ये पैनल कितनी एनर्जी जनरेट करके देते हैं और इनके एनर्जी जनरेट करने का क्या तरीका होता है, उन सभी के बारे में डिटेल के साथ बताने वाला हूं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। चैनल पर नए आए हैं तो अभी जाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक बिना किए मत जाइएगा। दोस्तों अगर हम लोग मार्केट में देखते हैं तो हमें यहाँ पर चार टाइप के बेसिक पैनल्स आप लोगों ने बहुत देखे होंगे। तो चलिए एक एक करके पहले इनके प्राइजेस के बारे में बात करते हैं और इनसे कितने यूनिट का आउटपुट होता है और उसके बाद जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के सोलर पैनल है उनके बारे में हम लोग बात करते हैं। नंबर एक पर आता है पॉलीक्रिस्टलाइन सोलर पैनल। ये सोलर पैनल सबसे ओल्ड टेक्नोलॉजी का सोलर पैनल होने वाला है और इसकी आज से करीब देख सकते हैं कि अप्रॉक्सीमेटली टेन ईयर के नियर अबाउट इस पैनल की टेक्नोलॉजी नॉर्मल हो चुकी है, मतलब हर घर में आपको ये सोलर पैनल देखने को मिल जाता है। पर अगर हम लोग टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के हिसाब से इसका कंपैरिजन करते हैं तो आज भी ये पैनल अपने सेगमेंट का सबसे बेस्ट पैनल होता है और इसका प्राइसिंग बहुत अच्छा प्राइस मिल जाता है, पच्चीस से लेकर अट्ठाईस रुपये पर वाट के हिसाब से, और इससे सस्ता आपको कोई दूसरा सोलर पैनल नहीं मिलेगा। तो अगर आप अपने घर पर एक सस्ता सिस्टम लगवाना चाहते हैं तो आप इस पॉलीक्रिस्टलाइन पैनल की तरफ जा सकते हैं। इसका एक किलोवाट का पैनल आपको चार से लेकर साढ़े चार यूनिट तक की जनरेशन करके दे देता है। अगले नंबर पर आता है मोनोक्रिस्टलाइन सोलर पैनल। इसकी टेक्नोलॉजी पॉली से थोड़ी सी अपडेटेड है और यहाँ पर आपको ब्लैक कलर का सेल देखने को मिलता है, जबकि पॉली में आपको यही सेल ब्लू कलर का देखने को मिलता है। मोनो टेक्नोलॉजी के अंदर कुछ खासियत ये होती है कि ये हमारा जैसे धूप कम है, सनलाइट कम है, ऐसी कंडीशन में भी ये अच्छा परफॉर्म करते हैं। और दूसरी अच्छी चीज़ ये है कि इन आपको इसमें कम साइज़ के अंदर मोर वाटेज कैपेसिटी देखने को मिल जाती है, मतलब आपका जो तीन सौ तीस वाट का पॉली पैनल होगा उसका size approximately near about same होता है जाके हमारे मोनो पैनल के तीन सौ अस्सी वाट के। तो यहाँ पर आपको कम स्पेस के अंदर ज़्यादा पावर कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। इसका प्राइस भी आपको मार्केट में आज की रेट में अट्ठाईस से लेकर तीस रुपये पर वाट के हिसाब से मिल जाएगा। पर अगर आप ज़्यादा पैनल लेने जाएंगे तो डेफिनेटली वहाँ पर आपको ज़रूर फ़ायदा देखने को मिलेगा, वहाँ पर आपको इसका प्राइस थोड़ा और कम देखने को मिल जाएगा। यूनिट जनरेशन की बात करें तो साढ़े चार से लेकर पाँच यूनिट तक की ये अप्रॉक्सीमेटली जनरेशन करके हमें दे देता है। अब बात करते हैं हाफ कट सोलर पैनल की। दोस्तों हाफ कट सोलर पैनल काफ़ी बड़े साइज़ के सोलर पैनल होते हैं और आज की डेट में आपको ये मार्केट में पाँच सौ पचास वाट तक देखने को मिल जाते हैं। इनसे पावर जनरेशन आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है और आजकल हाफ कट में बाईफेशियल टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलती है, मतलब ये बोथ साइड से आपकी एनर्जी जनरेट करके देता है। और इस वीडियो में मैं आपको Hydrogen सोलर पैनल के बारे में बताने वाला हूं, तो आप लोग वीडियो को मिस मत करिएगा। और अगर आपको अभी तक का ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बिना किए मत जाइएगा। दोस्तों हाफ कट पैनल की बात करें तो इस पैनल का जो आउटपुट जनरेशन है वो साढ़े पाँच यूनिट के नियर अबाउट होता है अप्रॉक्सीमेटली ईयरली के हिसाब से, अगर हम लोग पर डे का इसका कैलकुलेशन निकालते हैं। यहाँ पर आपको जो इसका प्राइस देखने को मिलता है आज की डेट में, अगर आप कुछ ऐसी कंपनियां हैं जो आपको काफ़ी सस्ती कीमत पर ये सोलर पैनल प्रोवाइड करा देती हैं। सस्ते से मेरा मतलब ये है कि आपको सत्ताईस रुपये से लेकर तीस रुपये पर वाट तक half cut bifacial solar panel मिल जाता है, जो कि अपने आप में काफ़ी बेस्ट पैनल माना जाता है। और इस पैनल में आपको जो लंबाई मिलती है वो दो मीटर की मिलती है और इसकी चौड़ाई एक मीटर तक की होती है। तो अगर आप अपने लिए बेस्ट सिस्टम चाह रहे हैं तो डेफिनेटली आपको इस half cut bifacial solar panel की तरफ जाना चाहिए और वारी जैसी कंपनियां आपको काफ़ी सस्ते रेट पर ये बाईफेशियल सोलर पैनल दे देती हैं। तो ये तो हो गए वो बेसिक पैनल्स जो हम लोग अपने घर पर डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए यूज करते हैं। अब बात करते हैं सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी के सोलर पैनल की। इस पर कुछ मिथ भी हैं, उन मिथ के बारे में बात कर लेते हैं। नंबर एक सबसे बड़ा मिथ है कि जो ये Hydrogen सोलर पैनल है इससे हम लोग इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Hydrogen सोलर पैनल हमें किसी भी टाइप की कोई इलेक्ट्रिसिटी बनाकर नहीं देता है, जबकि इस सोलर पैनल का काम बिल्कुल डिफरेंट है। ये सोलर पैनल हमें डायरेक्ट Hydrogen बनाकर देता है। और अब मैं इसका थोड़ा सा आपको वर्किंग प्रिंसिपल बता देता हूँ। इस सोलर पैनल के ऊपर आप ये जो सोलर प्लेट देख रहे हैं, ये सोलर पैनल यहाँ पर प्लेट इसमें एनर्जी जनरेट का काम नहीं करती है, जबकि जब हम लोग इस सोलर पैनल को खोल के देखेंगे तो इसके अंदर आपको ट्यूब्स नुमा ऐसी संरचनाएं देखने को मिल जाती हैं जिनमें आपको एक फोम टाइप का कोई मटेरियल पड़ा है। अभी तक कंपनी ने इसके बारे में कोई भी ऑथेंटिक डाटा नहीं दिया है कि इसके अंदर इन्होंने कौन सा मटेरियल यूज किया है, पर जो चीज़ें निकल कर आई हैं उसके अकॉर्डिंग ये है कि इसके अंदर कुछ थर्माकोल या फोम जैसा कोई मटेरियल है जो हवा से पानी को अवशोषित करता है, क्योंकि ये Hydrogen सोलर पैनल जो हमारे वातावरण में नमी है उस नमी को अवशोषित करती है और सनलाइट की मौजूदगी में ये इसको कन्वर्ट करती है Hydrogen में। Hydrogen में कैसे? देखिए जल का फार्मूला होता है एच टू ओ और यहाँ पर इससे अगर ऑक्सीजन निकाल दी जाती है तो ये Hydrogen मॉलिक्यूल ही बचता है और ये Hydrogen मॉलिक्यूल को हम लोग अपने घर पर लगे सिलेंडर में स्टोर कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि ये पैनल क्या मार्केट में अवेलेबल है या नहीं अवेलेबल है। तो दोस्तों ये पैनल अभी मार्केट में अवेलेबल नहीं है, क्योंकि मेरे पास ऐसे बहुत सारे लोगों के मेल आए कि हमें Hydrogen पैनल की नीड है। तो दोस्तों जो कंपनी इस पैनल को बना रही है उसका विज़न है कि ये दो हज़ार तीस तक इस पैनल को मार्केट में अवेलेबल करा देगी। पर अभी इसका सिर्फ प्रोटोटाइप तैयार हुआ है, लैब टेस्टिंग हुई है या बहुत छोटे स्तर पर ही इसकी जो प्रयोग हुआ है वो हुआ है, तो अभी मार्केट में ये पैनल अवेलेबल नहीं है। और अब बात करते हैं इसे इलेक्ट्रिसिटी कैसे प्रोड्यूस की जा सकती है। तो इसके लिए बहुत ही सिंपल सा फार्मूला है कि इस पैनल के माध्यम से हम लोग Hydrogen बनाएंगे और उस Hydrogen को कन्वर्ट करेंगे हम लोग इलेक्ट्रिसिटी से किसी जनरेटर के माध्यम से या किसी और माध्यम के द्वारा। तो यहाँ पर ये एक, ये मानिएगा ये प्राइमरी एनर्जी सोर्स यहाँ से हमें डायरेक्ट नहीं मिल रहा है, ये एक प्रेरक का काम करेगा जिसके माध्यम से हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस कर सकते हैं। पर अगर ओवरऑल बात करें हम लोग इफिशियंसी की, तो अभी तक मार्केट में आपको बाईस परसेंट इफिशियंसी तक के solar panel देखने को मिलते थे, पर ये Hydrogen solar panel चालीस परसेंट इफिशियंसी का हुए। तो यहाँ पर अगर हम लोग चालीस परसेंट इफिशियंसी के हिसाब से Hydrogen बनाते हैं और इस Hydrogen को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करते हैं, then that panel is too much beneficial for every people. और इसका मैं एक्चुअल रीजन भी आपको बता दूं कि जो कार इंडस्ट्री है, कार इंडस्ट्री भी अब ई वी की तरफ कम फोकस कर रही है। कुछ ऐसी कंपनियां हैं टोयोटा जैसी जो चाहती है कि वो अब ई वी की तरफ ना जाकर Hydrogen की तरफ शिफ्ट हो, क्योंकि Hydrogen से हमें जीरो कार्बन उत्सर्जन देखने को मिलता है। और अगर पैनल के माध्यम से हम लोग यहाँ पर Hydrogen प्रोड्यूस करेंगे तो डेफिनेटली उससे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। और उनका एक्सक्यूज़ ये भी है क्योंकि लिथियम जो है काफ़ी महंगी और रेयर धातु है, और इसको पाना और इसको बनाना और इसका दोबारा से रिसाइकिल करना और इसकी अवेलेबिलिटी कराना ये कहीं ना कहीं एक लंबे विजन तक काम नहीं कर पाएगा। इस वजह से इस Hydrogen solar panel के ऊपर काम चल रहा है। तो I think आपको एक चीज़ क्लियर हो गई होगी कि जो भी पैनल आपको मार्केट में देखने को मिल रहे हैं उन पैनल्स के कैसे वर्किंग प्रिंसिपल है और उनसे हमें कैसा आउटपुट देखने को मिलता है। आपने एक पैनल के बारे में और सुना होगा जिसको पेरोव्स्काइट सोलर पैनल कहा जाता है, और इस सोलर पैनल को बोला गया है कि ये इन सभी चारों सोलर पैनल्स जो यहाँ पर आप ये देख रहे हैं, वो पॉली हो, वो मोनो हो, हाफ कट हो, बाईफेशियल हो, इन सभी का अल्टरनेटिव हो सकता है। तो जी हाँ, ये इन सभी का अल्टरनेटिव हो सकता है, क्योंकि इस सोलर पैनल से हम लोगों की जो कॉस्ट है वो अप्रॉक्सीमेटली दस से बारह रुपये पर वाट के हिसाब से मिलेगी। और इसके साथ ही इस पैनल की लाइफ पाँच साल होने वाली है। तो मतलब हम लोग एक शॉर्ट इन्वेस्टमेंट के साथ शॉर्ट टर्म के लिए अच्छी इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस भी कर पाएंगे और इसकी इफिशियंसी भी थर्टी से ज़्यादा है, मतलब थर्टी परसेंट से इसकी इफिशियंसी भी ज़्यादा है। तो ओवरऑल इस सभी पैनल्स की तुलना में पेरोव्स्काइट पैनल भी एक अच्छा फ्यूचर हो सकता है। पर मार्केट में भी आपको ये सिर्फ चार सोलर पैनल देखने को मिलेंगे, जिनके बारे में मैंने आपको प्राइस और इनकी पावर जनरेशन के बारे में बता दिया। और इसके अलावा अगर आपका कोई भी क्वेश्चन बचता है तो feel free to ask me, मैं आपके सभी सवालों का जवाब अपने इस वीडियो के कमेंट के माध्यम से देने वाला हूं। तो चलिए इसी के साथ करते हैं आज के इस वीडियो को समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ। चैनल पर नए थे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर कोई वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा।